महाकाल की द्रिष्टी डेव समाज के व्रिहद महोत्सव का अयोजन हो रहा था, सभी देवता अपने अपने वाहनों में आ रहे थे, महादेव शंकर सभा में प्रवेशकर रहे थे, उन्होंने सभा भवन के बाहर स्थित एक व्रिक्ष की शाखा, पर बैठे हुए एक शुक क और कुछ गंभीर द्रिष्टी से देखा, शंकर तो सभा भवन में चले गए, किन्तु उस शुक के मन में चिन्ता उत्पन हो गई, समीग बैठे गरूर से उसने अपनी आशनका का निवेदन किया, उसके बचने का उपाई सो चकर, गरूर ने कहा, शुकराज मैं तुम्हें दृतागती से अनेक समुद्रों को पार, करा कर किसी सुरक्षित स्थान पर, छोड़ आता हूं, चिन्ता मत करो, उद्धरन चिन्ह, गरूर ने पूरी शक्ती से उलकर बहुत, कम समय में अनेक समुद्र पार, करके उसे दूर कहीं सुरक्षित स्थान, पर बैठा दिया, सुक्ता से शंकर के सभा से बाहर आने की प्रतीक्षा करने लगा, शंकर निकले, उन्होंने पुनह व्रिक्ष की उसी शाखा की ओर, देखा, गरूर ने सहम कर उनकी गंभीर, द्रिश्टी का कारण पूछा, शंकर बोले, शुक्र कहा है, गरूर ने कहा, भगवान, शुक, आपकी तीक्षन द्रिश्टी से भएभीत हो गया था और मैंने उसे दूर एक, सुक्षित स्थान पर बैठा दिया है, उद्धरन चेन्ह, शंकर ने कहा, यही तो मेरा, आश्चर्य था की कुछ हीक्षन के, बाद वह शुक उसी स्थान पर एक, महासर्प द्वारा कवलित हो जायगा, तुमने उस समस्या का उपाई कर दिया